25 जनवरी और 26 जनवरी का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन दो दिनों के कुंभ राशि फल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे होने वाले हैं, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस वजह से ये दिन बेहद विशेष होने वाले हैं, तो सारी जानकारी आपको विस्तार से मिलेगी। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ। तो देखिए, 25 जनवरी का दिन इस साल की पहली पूर्णिमा का दिन है। अभी पौष मास चल रहा है और पौष मास की पूर्णिमा तिथि है। ये बेहद शुभ संयोगों में आई है। एक से बढ़कर एक योग और संयोग इस दिन बने हुए हैं। पहला संयोग इस दिन गुरुवार का दिन है और इस दिन पुष्य नक्षत्र लगा हुआ है। पुष्य नक्षत्र जब भी गुरुवार और रविवार के दिन होता है तो बेहद शुभ योग बनता है और आज के दिन गुरु पुष्य योग का निर्माण हुआ है, जिसमें ये पूर्णिमा तिथि आई है। प्रीति नाम का योग बनेगा जिसके स्वामी भगवान विष्णु होते हैं। चंद्रमा अपनी राशि कर्क राशि में होंगे, जहां चंद्रमा बली रहते हैं। सूर्य मकर राशि श्रवण नक्षत्र में है। इसके अलावा तीन और बड़े ही सुंदर योग हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग है जो पूरा दिन रहेगा, अमृत सिद्धि योग है जो अगले दिन सुबह तक रहेगा और रवि योग है जो अगले दिन सुबह तक रहेगा। इसके अलावा धनु राशि में आपके ग्यारहवें भाव में शुक्र और बुध की युति से लक्ष्मी नारायण योग पहले से बना हुआ है और त्रिग्रही योग बना हुआ है। यानी कि ये दिन विशेष रूप से योगों के प्रभाव के कारण पूर्णिमा का दिन बहुत ही लाभदायक होने वाला है। अब 26 जनवरी की देखें तो 26 जनवरी शुक्रवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि रहेगी। पुष्य नक्षत्र सुबह साढ़े दस तक है, उसके बाद अश्लेषा नक्षत्र लग जाएगा और आयुष्मान नाम का योग बनेगा, जिसके स्वामी होते हैं चंद्रदेव। चंद्रमा अपनी ही राशि कर्क राशि में होंगे, सूर्य मकर राशि श्रवण नक्षत्र में होंगे और इस दिन रवि योग बनेगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे होंगे, कौन सा शुभ समय होगा, क्या उपाय आप कर सकते हैं, क्या शुभ रंग रहेगा, सारी जानकारी 25 जनवरी के बारे में पहले बात कर लेते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो ये दिन आपके लिए अच्छा होने वाला है। अपने स्वास्थ्य का आप ध्यान रखेंगे और कुछ ऐसी चीज़ों में आप पार्टिसिपेट करेंगे, ऐसे काम आप कर सकते हैं जैसे खेल कूद हुआ या फिर कुछ एक्सरसाइज वगैरह हुए, तो ऐसी चीज़ों से ज़रूर जुड़े रहें। ये आपको एनर्जी देने का काम करते हैं। आज के दिन किया गया निवेश आपकी समृद्धि को बढ़ाएगा, आपकी आर्थिक सुरक्षा में आपका इजाफा करेगा। बहुत एनर्जी से भरे रहेंगे आप। दिन की शुरुआत एनर्जी से भरपूर रहेगी। जिंदा दिल, गर्मजोशी से भरा आपका व्यवहार आपके साथ साथ आपके आसपास के लोगों को भी खुश कर देगा। आज बड़ा खुशमिजाज रहने वाले हैं और जो भी राह में बाधाएं आ रही थी उन बाधाओं का सामना भी डटकर करेंगे। आपके सहकर्मी हो गए, उनके साथ अच्छी बॉन्डिंग रहेगी। आपके छोटे हैं जो, उनके साथ कुछ तनाव अगर चल रहा था तो वो तनाव भी आपको दूर होता हुआ दिखाई देगा। उन तनाव के क्षणों को आप दूर कर पाएंगे।
इस राशि के जातकों के लिए यात्रा का योग भी बना हुआ है। ये यात्राएं आपके लिए नई जगहों को जानने का मौका देंगी, नई जगह पर जाने का मौका मिलेगा, कुछ महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात करने का मौका मिलेगा, तो बहुत ही अच्छा ये दिन रहने वाला है। पारिवारिक स्थितियां इस दिन बेहद शानदार हैं। अब पूर्णिमा की हम बात करें तो कई योगों का निर्माण जो इस दिन हुआ है, दुर्लभ संयोग जो ये बने हैं, इन योगों में जब आप माँ लक्ष्मी की आराधना करते हैं, माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, उनको प्रसन्न करते हैं, तो उसका रिजल्ट आपको बहुत ही शीघ्र देखने को मिलता है। अब इस दिन आप क्या कर सकते हैं, तो सुबह की शुरुआत माँ लक्ष्मी की आराधना के साथ ही करें। माँ लक्ष्मी को लाल पुष्प अर्पित करें, लाल गुलाब, लाल गुड़हल या फिर आप कमल का फूल उनको अर्पित कर सकते हैं। विधि विधान से पूजा करें। अगर हो सके तो आज सत्यनारायण की कथा जरूर पढ़ें। सत्यनारायण की कथा पढ़ सकते हैं या किसी ब्राह्मण से करा सकते हैं। आप इन कार्यों को जरूर करें। ये मनोकामना पूरी करने का दिन है और जब इतने सारे योग बनते हैं तो उन योगों का प्रभाव जो है वो आपको अतिशीघ्र देखने को मिलता है। तो इसलिए इन चीज़ों का आज के दिन आपको ज़रूर ध्यान रखना है। शाम को चंद्रदेव को अर्घ्य ज़रूर दें। बाकी ये दिन बैंगनी रंग अगर आप पहनते हैं तो आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। वैसे तो पूरा दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन शाम को पाँच बजे से बेहद शुभ संयोग बने हुए हैं। यहाँ ये समय आपके लिए सबसे ज़्यादा लकी रहेगा इस दिन के लिए। और जो चंद्रमा की स्थिति है कर्क राशि में, आपके छठे भाव में चंद्रमा है, लेकिन यहाँ चंद्रमा आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। कई सकारात्मक परिवर्तनों का अनुभव आप कर पाएंगे। कड़ी मेहनत से आपको अपना अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। आपका कौशल कमाल का होगा। आप अगर किसी उत्पादन का क्षेत्र है आपका तो वहाँ अच्छे आपको रिजल्ट प्राप्त होंगे। आप बड़ी ही कुशलता से आपके अपने काम कर पाएंगे, पॉजिटिविटी के साथ आप काम कर पाएंगे। नई रणनीतियाँ बनानी है, नई रणनीतियाँ बना पाएंगे। तो ये दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। इस दिन का लाभ आप उठा सकते हैं अपनी हर एक चीज़ पर ध्यान देकर। और साथ ही जो बताया पूर्णिमा के दिन कार्यों को, उपायों को ज़रूर करें। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए इन कार्यों को ज़रूर कर सकते हैं। 26 जनवरी की बात करते हैं। 26 जनवरी का दिन आपके लिए कैसा है, तो चंद्रदेव का योग है, आयुष्मान योग बनेगा और चंद्रमा खुद है ही अपनी राशि में। अपनी राशि में चंद्रमा बली है। अगर आपकी कोई संस्था है या फिर आप कोई छोटा मोटा व्यवसाय करते हैं तो आज अपने कर्मचारियों को लेकर थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, तो अपनी इस परेशानियों को आपको दूर करना होगा। किसी तरह का कोई झगड़ा चल रहा था या फिर आ, कोई नौकरी पर रखने का मुद्दा चल रहा था, तो उन चीज़ों को आप संभाल कर अगर चलेंगे तो आगे आने वाले समय के लिए अच्छा रहेगा। एक कोई भी आपके ऑफिस से जुड़ी हुई समस्या है तो वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा रूप भी ले सकती है, तो इसीलिए इन चीज़ों की तरफ अच्छे से ध्यान दें। कोई लॉटरी वगैरह खेलते हैं तो वहाँ से हटें तो ज़्यादा अच्छा है, वरना वो आपको एक पल में डुबा भी सकते हैं। विदेश से कोई अच्छे समाचार मिल सकते हैं। कोई आपका विदेश में रहता है या फिर आपको विदेश जाना आप चाहते थे तो वहाँ से जुड़ी हुई कोई खबर आपको आज मिल सकती है। अगर आपका कोई ऐसा कार्य है जहाँ विदेशी ग्राहक आते हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा।
कोई ऐसा उत्पादन, कोई ऐसा प्रोडक्ट है आपका जो आप विदेश सप्लाई करते हैं तो आज आपके ग्राहकों की मांग बढ़ सकती है, तो वहाँ भी प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन आपको अपनी जो काम है, आपका जो प्रोडक्ट है, उसकी गुणवत्ता से कोई समझौता नहीं करना है, वरना लेने के देने भी पड़ सकते हैं। चीज़ें जो हैं वो अच्छे होने की बजाय बिगड़ सकती हैं, तो उनका भी आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर हम बात करें आपके रिश्तों की, तो किसी नए व्यक्ति से मिलने की संभावना बनी हुई है। आप अगर अकेले पेरेंट हैं तो आपको कोई ऐसा पार्टनर आज मिल सकता है जो आपकी समस्या को समझेगा, आपकी भावनाओं को समझेगा। तो आप ज़रूर जाएं, मिलें, क्योंकि हो सकता है कि जिनकी प्रतीक्षा आप कर रहे थे वो प्रतीक्षा का अंत होने का समय अब आ चुका है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपके लिए ये दो दिन कुछ नई चीज़ों को करने का है, कुछ नए लोगों से मिलने का है। और छठा भाव जो होता है ये कर्जे का भाव भी होता है। तो यहाँ चंद्रमा की स्थिति है और बाकी ग्रहों की स्थिति अगर आप देखें, अगर आपने कर्ज लिया हुआ था तो उस कर्ज से मुक्त होने के लिए अच्छे योग बने हुए हैं। कहीं ना कहीं आप कर्ज मुक्त भी हो सकते हैं। स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखें इस दिन। स्वास्थ्य संबंधी कुछ मौसमी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं, तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। बाकी ये दो दिन आपके लिए अच्छे ही होने वाले हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।